Hello everyone, welcome to Indian judicial service. आज के इस वीडियो में हम लोग पुलिस अधिनियम 1861 और उत्तर प्रदेश पुलिस विनियमन के क्वेश्चन आंसर्स को देखेंगे। यह वीडियो जो है पार्ट थ्री है इस श्रृंखला का, और इससे पूर्व के दो वीडियोस जो हैं जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जिन्होंने भी वो वीडियोस नहीं देखे वो वहाँ से जाकर वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग एक क्वेश्चन नंबर 81 से लेकर क्वेश्चन नंबर 100 तक कवर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 81, जिला मजिस्ट्रेट पुलिस के प्रयोजन के लिए किसी ग्राम चौकीदार या अन्य ग्राम पुलिस अधिकारी को शक्ति दे सकता है, उसे जिला मजिस्ट्रेट के साधारण नियंत्रण के अधीन और कौन प्राधिकारी प्रयोग करेगा? तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है पुलिस का जिला अधीक्षक, ऑप्शन बी है उप अधीक्षक, ऑप्शन सी है यहाँ पर निरीक्षक और ऑप्शन डी है उप निरीक्षक। तो यहाँ पर इस प्रश्न में पुलिस का जिला अधीक्षक जो है ऐसी शक्ति का प्रयोग कर सकता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। और इस प्रश्न का जो प्रावधान बहत्तर में धारा धारा सैंतालीस में दिया गया है, धारा सैंतालीस इस बात की पुष्टि करती है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 82, उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन में कुल कितने अध्याय हैं? तो उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन में कुल सैंतीस अध्याय हैं। अगले प्रश्न पे आते हैं, पुलिस प्रशासन के सभी मामलों पर सब परिषद राज्यपाल का सलाहकार, तो राज्यपाल के सलाहकार है कौन है? तो राज्यपाल का सलाहकार यहाँ महानिदेशक है, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। और इस बात को पुलिस, UP पुलिस रेगुलेशन के पैरा वन में, पैरा वन इस चीज़ को डिस्क्राइब करता है, पैरा फर्स्ट यहाँ पर डिस्क्राइब करता है इस चीज़ को। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, पुलिस विभाग का प्रधान है, तो पुलिस विभाग का जो प्रधान है वो महानिदेशक है। अगले प्रश्न पे आते हैं, पुलिस बल के किसी सदस्य को सिवाय बहुत जरूरी मामलों के सब परिषद राज्यपाल की ओर से दिए जाने वाले आदेश किसके द्वारा दिए जाते हैं? तो ये जो आदेश हैं ये ऑप्शन सी यहाँ पर महानिदेशक के द्वारा दिए जाते हैं। और इस बात को जो है ये भी पैरा फर्स्ट में, यानी पैरा, पैरा फर्स्ट में इस चीज़ का भी डिस्क्रिप्शन दिया गया है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, 86, अराजपत्रित कर्मचारियों तथा लिपिकीय कर्मचारी वर्ग की नियुक्ति, स्थानांतरण और पदोन्नति का पूर्ण दायित्व है। तो जो है यहाँ पर ये पूर्ण दायित्व जो है वो उप महानिरीक्षक का है। उप निरीक्षक, उप महानिरीक्षक जो है वो अराजपत्रित कर्मचारियों तथा लिपिकीय कर्मचारियों की नियुक्ति, स्थानांतरण और पदोन्नति का पूर्ण जो दायित्व है वो उप महानिरीक्षक का है। और ये बात जो है वो पैरा फर्स्ट की लास्ट लाइन में बताई गई है। तो ये पुलिस रेगुलेशंस के पैरा फर्स्ट में इसको भी बताया गया है। क्वेश्चन नंबर 87, पुलिस विभाग का वरिष्ठ अधिकारी है। तो पुलिस विभाग का जो वरिष्ठ अधिकारी है वो महानिदेशक है। क्वेश्चन नंबर 88, प्रत्येक जिले के अधीक्षक के कार्य का निरीक्षण का सामान्यतः दायित्व है। ऑप्शन ए है महानिरीक्षक का, ऑप्शन बी है उप महानिरीक्षक का, ऑप्शन सी है अतिरिक्त महानिरीक्षक का, ऑप्शन डी है आयुक्त का। तो यहाँ पर जो दायित्व है वो है उप महानिरीक्षक का। और ये बात जो है वो पुलिस रेगुलेशन में पैरा सेकंड में बताई गई है, पैरा टू में इस बात को बताया गया है। क्वेश्चन नंबर 89, उप महानिरीक्षक को प्रत्येक जिले के अधीक्षक के कार्य का निरीक्षण एक वर्ष में कम से कम कितनी बार करना चाहिए? तो इस जो पुलिस महानिरीक्षक है प्रत्येक जिले के अधीक्षक के कार्य का निरीक्षण कम से कम एक बार करना चाहिए। और ये बात भी जो है पैरा टू में बताई गई है। अगला आते हैं क्वेश्चन नंबर 90, ट्रेनिंग एवं principal police training college range training केंद्र के कार्य पर्यवेक्षण, समन्वय और निरीक्षण करेगा। तो ये कौन करेगा? पुलिस अधीक्षक, महानिरीक्षक, उप महानिरीक्षक और आयुक्त। तो इसमें जो है उप महानिरीक्षक इन सब चीज़ों को करेगा। और ये बात जो है पैरा थ्री में बताई गई है। तो police regulation para UP police regulation के पैरा थ्री में इस बात को बताया गया है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 91, पुलिस विनियमन में आयुक्त के अंतर्गत आते हैं। तो ऑप्शन ए है यहाँ पर प्रभारी उप आयुक्त, ऑप्शन बी है कलेक्टर, ऑप्शन सी है जिला मजिस्ट्रेट, ऑप्शन डी है केवल ए और बी दोनों। तो इस प्रश्न में जो है ऑप्शन है ऑप्शन डी केवल ए और बी दोनों। और ये बात जो है पुलिस आयुक्त के बारे में बात करती है और पुलिस आयुक्त का जो प्रावधान है वो पैरा फाइव में दिया गया है। पैरा फाइव जो है वो कमिश्नर की बात करता है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट की न्यूज़ है कि अब यूपी में भी दो कमिश्नर होंगे और दो जिले हैं जिसमें कि एक लखनऊ है और दूसरा जो है नोएडा, यानी नोएडा में जो है यहाँ पर लखनऊ और नोएडा दोनों ही जगह पर पुलिस कमिश्नर की नियुक्ति होगी। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 92, जिला मजिस्ट्रेट के ऊपर पर्यवेक्षण की सामान्य शक्ति रखता है। तो कौन रखता है सामान्य शक्ति? आयुक्त। पुलिस आयुक्त जो है वो सामान्य शक्ति जिला मजिस्ट्रेट के ऊपर पर्यवेक्षण की रखता है। प्रश्न नंबर 93, जिले के अपराध प्रशासन का प्रधान है। ऑप्शन ए पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन बी जिला मजिस्ट्रेट, ऑप्शन सी अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो है जिला मजिस्ट्रेट जिले के सामान्य प्रशासन का प्रधान है। क्वेश्चन नंबर 94, 94 कहता है जिला मजिस्ट्रेट का कार्य है तो पुलिस का नियंत्रण और उसके कार्य के लिए निर्देश देना। तो यहाँ पर पुलिस के नियंत्रण करने के लिए और उसके कार्य के लिए निर्देश देने का कार्य जो मजिस्ट्रेट का है, तो ये सही ऑप्शन है। ऑप्शन बी, जिले के जिले में गांव के चौकीदार का आवंटन करना और उसको दंडित करना। यस, दोनों ही कार्य जो है वो जिला मजिस्ट्रेट के हैं। चौकीदारों की नियुक्ति भी वो करता है और उसको दंडित भी कर सकता है। ऑप्शन सी आते हैं, तो ये भी सही है। यहाँ पर थाने के प्रभारी और प्रभारी अधिकारियों के स्थानांतरण के संबंध में स्वीकृति देना और चरित्र पंजिका में प्रविष्टियों करने और पुरस्कार देने की संस्तुति करना। तो ये प्रश्न भी यहाँ पे, ये ऑप्शन भी सही है, यानी तीनों ही ऑप्शन यहाँ पर सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, क्योंकि जिला मजिस्ट्रेट जो होता है वो पुलिस के का नियंत्रण भी करता है, उसके कार्य का निर्देश भी देता है, चौकीदारों को जो है नियुक्ति करता है, उनको दंडित भी कर सकता है, और जो है स्थानांतरण के लिए जो है स्वीकृति और चरित्र पंजीकरण में भी पुष्टि करता है, उसके हस्ताक्षर की आवश्यकता पड़ती है। तो ये सभी जो है जिला मजिस्ट्रेट के कार्य हैं। अगले प्रश्न पे आते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 95, गंभीर मामलों के घटित होने और अपराधों के परिणाम में अचानक वृद्धि होने की पुलिस अधीक्षक को तत्काल सूचना किसे देगा? तो यहाँ पर जो पुलिस अधीक्षक है वो तत्काल सूचना जिला मजिस्ट्रेट को देगा। यहाँ ये भी ऑप्शन गलत है, ये जिला मजिस्ट्रेट को जो है तत्काल सूचना देगा। और ये बात जो है वो पैरा सेवन में बताई गई है, police regulation, UP police regulation के पैरा सेवन में इस बात को पुष्टि की गई है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 96, जब किसी जिले के विधि तथा व्यवस्था को प्रभावित करने की स्थिति होने की आशंका हो, जो पुलिस अधीक्षक तत्काल सूचित करेगा। तो जो जब यहाँ पर किसी जिले में विधि तथा व्यवस्था को प्रभावित करने की स्थिति की आशंका होती है, तो जो पुलिस अधिकारी है या पुलिस अधीक्षक है जो, वो तत्काल सूचित करेगा। तो यहाँ पर तत्काल सूचित जो है वो जिला मजिस्ट्रेट को करेगा। तो यहाँ यह ऑप्शन गलत है। और ये बात जो है वो पुलिस रेगुलेशन के पैरा सेवन का बी में बताई गई है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 97, रेलवे पुलिस मामलों के सिवाय अपराध पंजिका से किसी अपराध को निकाल देने के लिए किसकी स्वीकृति आवश्यक है? तो यहाँ पर महानिदेशक की, महानिरीक्षक की, जिला मजिस्ट्रेट की और उप निरीक्षक की। तो इस प्रश्न में जो है जिला मजिस्ट्रेट की जो है शक्ति यहाँ पर दी गई है, यानी ऑप्शन सी, ये ऑप्शन बी नहीं होगा यहाँ पर। और इस बात का जो प्रावधान है वो पैरा नंबर टेन में दिया गया है। पैरा टेन जो है वो इस चीज़ की व्याख्या करता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 98, न्यायालय और अन्य सक्षम अधिकारियों के आदेश का तत्काल पालन करने के लिए उत्तरदायी है। ऑप्शन ए जिला मजिस्ट्रेट, ऑप्शन बी आयुक्त, ऑप्शन सी पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन डी अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक। तो यहाँ पर जो है पुलिस आयुक्त जो होगा वो न्यायालय और अन्य सक्षम अधिकारियों के आदेश का तत्काल पालन करने के लिए उत्तरदायी है। और ये जो है ऑप्शन सी यहाँ पर सही है, पुलिस अधीक्षक। और इस बात को पैरा ट्वेल्व में बताया गया। पैरा ट्वेल्व जो है वो इस चीज़ की पुष्टि करता है।
क्वेश्चन नंबर 99, पुलिस अधीक्षक को वर्ष में कम से कम कितनी बार जिले के प्रत्येक पुलिस थाने के निरीक्षण करना चाहिए? तो यहाँ पर जो है कम से कम एक बार जो है पुलिस अधीक्षक को जिले के प्रत्येक पुलिस थाने का निरीक्षण करना चाहिए। तो ये चीज़ यहाँ पर दी गई है, यानी एक बार कम से कम करना चाहिए, और ये प्रावधान जो है वो पैरा नंबर 13 में बताया गया है। अगले प्रश्न पे आते हैं। आबकारी मामलों के वार्षिक सम्मेलन में किसकी व्यक्तिगत उपस्थिति अनिवार्य है? तो ऑप्शन ए है यहाँ पर पुलिस अधीक्षक की, ऑप्शन बी है महानिरीक्षक की, ऑप्शन सी है यहाँ पर उप महानिरीक्षक की, और इस ऑप्शन डी है यहाँ पर किसी की नहीं। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन डी ही सही है, यहाँ पर इनमें से किसी भी व्यक्ति की यहाँ पर नियुक्ति नहीं है, ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर जो होता है वो आबकारी कमिश्नर जो होता है उसी को यहाँ पर बुलाया जाता है, यानी आबकारी आयुक्त जो होते हैं वो उनकी मीटिंग यहाँ पर वार्षिक की जाती है। तो ठीक है, इसी के साथ इस वीडियो को हम लोग समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में मिलते हैं जिसमें हम लोग 101 से लेकर 120 तक करेंगे प्रश्नों को। और अगर इस किसी भी प्रश्न में कोई डाउट है या कोई आंसर में आपको कुछ कंफ्यूजन होती है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए, वहाँ पर डिस्क्रिप्शन कभी-कभी मिस्टेक हो जाते होने के चांसेस रहते हैं, तो इसके लिए हम लोग प्रयास करते हैं कि किसी तरह से भी मिस्टेक ना हो या उसको दूर किया जा सके। Thank you for watching this video. Thank you.